हाय गाइस, तो आज की वीडियो में आ, मैं शेयर करूंगा अपना एक स्कैनर जो flag and pole pattern find करने के लिए होता है। पहले ही बोलता हूँ, स्कैनर का लिंक telegram के अंदर होगा, तो आपको telegram फॉलो करना पड़ेगा देखने के लिए, ठीक है। अब सबसे पहले तो मैं पैटर्न समझा देता हूँ, पैटर्न होता क्या है। और मेरे हिसाब से जो भी जिसने भी आज तक ट्रेडिंग करी है उसको पता होगा कि पैटर्न क्या होता है, बट एक बार देखते हैं क्या होता है। देखो, flag and पोल दो तीन तरह का दो तीन तरीके से बनता है। एक बड़ा मूव आएगा, मार्केट कंसोलिडेट करेगी और फिर ब्रेकआउट आएगा, ठीक है। एक ये तरीका होता है, एक ये तरीका होता है, ये फ्लैग का पोल बनेगा, फिर कंसोलिडेशन आएगी, फिर ब्रेकआउट आएगा, ठीक है। और ये दोनों तरीके से होता है। देखो, अप मूव में भी आ सकता है, डाउन मूव में भी आ सकता है। बट अब इसको फाइंड कैसे करें, इसको ट्रेड कैसे करें और फिर आइडेंटिफाई कैसे करें, वो सब कुछ इस वीडियो के अंदर है। तो आप आराम से बैठ के देखो। और ये कोई भी टाइम फ्रेम पे यूज़ हो सकता है, आवरली, 15 मिनट्स, डेली, वीकली, वो आपके ऊपर है, आपकी प्रेफरेंस है, जो आपको बढ़िया लगता हो उस हिसाब से करना। तो सबसे पहले तो स्कैनर दिखा देता हूँ। ये स्कैनर है और मैंने खुद नहीं बनाया, ये मैंने कहीं Twitter पे देखा था, थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करी है इसमें मैंने बस। और एक और चीज़ बता रहा हूँ, स्कैनर का लिंक नीचे होगा तो कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद ना आप यहाँ पे दिन भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो जो भी आपके जितने भी दिन बढ़िया लगे वो 20% स्टॉक, 20% जो 10 दिन के अंदर ऊपर गए हों। क्यों? क्योंकि अगर देखो, अगर आपको ये फ्लैग पोल ढूंढना है, फ्लैग पोल ढूंढना है तो पोल कैसे मिलेगा? पोल का क्या मतलब है? पोल का मतलब है जब मार्केट ऊपर जा रही है। ऊपर जाने का कैसे मिलेगा? जो स्टॉक 20% ऊपर गया। अब कोई अगर ये पूछेगा ना मुझसे तो 20% क्यों है, मुझे नहीं पता, इसका कोई फिक्स आंसर नहीं है। 20, 30, 25, 35 सब कुछ बनाओ, आप ट्राई करो, ठीक है। अब मैं बताऊंगा मैं क्या करता हूँ। मैं इस स्कैनर को हफ्ते में 3 बार रन करता हूँ और तीनों बार ऐड करता रहता हूँ एक ही लिस्ट के अंदर अंदर, फिर महीने के एंड में क्लियर करके दोबारा शुरू कर देता हूँ, ठीक है। अब मैंने पैटर्न समझा दिया और आपको मैंने स्कैनर दिखा दिया। अब चार्ट पे चलते हैं, थोड़ा सा आपको लिस्ट दिखाता हूँ। ये लिस्ट 2 हफ्तों की है, ठीक है। और शुरू करते हैं वीडियो। देखो, ये चार्ट के अंदर था, स्कैनर के अंदर पहले भी था ये वाला स्टॉक। मैं ड्राइंग टूल निकाल लेता हूँ, मैग्नेट बंद, अप मूव, कंसोलिडेशन, ब्रेकआउट, नीचे आ जाओ। अभी बात करूंगा मैं एग्जीक्यूशन की और कैसे क्या करना चाहिए, बट अभी मैं आपको सिर्फ दिखा रहा हूँ स्कैनर क्या क्या कर सकता है। तो ये भी स्कैनर में था, ये सारे स्टॉक्स मैंने ऐड रिमूव नहीं करे, सब कुछ थे स्कैनर के अंदर। अब देखो इसके अंदर ये कोई कहेगा ये तो फ्लैग नहीं है, ये पोल, ये फ्लैग, ये ब्रेकआउट, दोनों तरीके का दिखा दिया मैंने आपको। नीचे करते रहोगे लिस्ट में नाम भरे हुए हैं और ऐसे आप ढूंढ सकते हो बहुत सारे नाम।
एक चीज़ याद रखना हमेशा, जो भी स्टॉक होगा उसके ऊपर वॉल्यूम ज़रूर चेक करना। अगर वॉल्यूम बहुत कम हो तो उसको ट्रेड मत करना, बहुत ज़्यादा स्लिपेज पे करनी पड़ेगी आपको, ठीक है। मिनिमम एट्टी के टू हंड्रेड के तो ट्राई करा करो हो उसके अंदर वॉल्यूम। जैसे ये देखो खोखला है स्टॉक, ये मत खरीदना स्टॉक, ठीक है। देखो ये FLAG AND POLE दिखा रहा है आपको, ये मेरी कल की लिस्ट है। एपीटेक तो मेरे हिसाब से सबने देखा होगा, मेरे चैनल पे ट्रेड मैंने दो तीन बार डाला हुआ है। और ये पैटर्न मैंने देखो ये यहाँ पे ट्रेड करा था, यहाँ बेचा था, ये भी डाल रखा है मैंने चैनल पे, ये भी इसी इंडिकेट, इसी स्कैनर से ढूंढा था। अभी मैं आपको सिर्फ चार्ट दिखा रहा हूँ थोड़े बहुत। देखो ये भी आ रखा है ना इसके अंदर, अब ये इस हफ्ते आया पिछले हफ्ते आया मेरे को नहीं पता, बट मैं ऐड करता रहता हूँ क्योंकि क्या जा रहा है यार, कितने कितने नाम होंगे, सत्तर नाम स्कैन करने में पंद्रह बीस मिनट लगेंगे, दस मिनट पंद्रह मिनट दे दोगे, क्या जा रहा है, ठीक है। तो देखो ये सारे नाम आ रहे हैं और अब मेरे हिसाब से सब समझ गए होंगे कि ये देखो ये कल की वॉच लिस्ट के भी नाम रेडी हैं, ठीक है। ऊपर देख रहे हो अलर्ट लगा हुआ है। तो अब सब मेरे हिसाब से सब समझ गए होंगे कि पैटर्न क्या है और कैसे क्या करना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको, इसको एग्जीक्यूट कैसे करना है, क्योंकि देखो भाई ये सब दिखाना पोस्ट मार्केट एग्जीक्यूशन रियल बात होती है, ठीक है। मैं आपको बोल सकता हूँ ये ब्रेकआउट आया था, आपको यहाँ बाय करना था, बट कहाँ बाय करना था। अब मैं आपको एक चीज़ बोलूँगा, बाय करने के चार पांच तरीके हैं, ठीक है। सबका अपना स्टाइल होता है। कई लोग ओपनिंग पे बाय करते हैं, ठीक है, कई लोग ब्रेकआउट पे बाय करते हैं, कई लोग ब्रेकआउट कंफर्मेशन पे बाय करते हैं। वो आपके टाइम फ्रेम पे, आपके स्किल पे और आपके एक्सपीरियंस पे मैटर करता है और आपके रिस्क मैनेजमेंट पे। पहली बात रहेगी, लोग पूछेंगे क्या इस ब्रेकआउट पे बाय हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। इस ब्रेकआउट का स्टॉप लॉस का होना चाहिए, वो आपकी रिस्क एपेटाइट बताएगी और आप कितने अग्रेसिव हो। कई लोग तो जस्ट डे लो लगाते हैं, कई लोग प्रीवियस लो लगाते हैं, ठीक है। और प्रीवियस लो और लो में देखो कितना फर्क है, नाइन्टी वन, नाइन्टी थ्री, तो दो रुपए का फर्क है, ठीक है। तो सिंपल सी चीज समझो, जैसे ये ब्रेकआउट आ रहा है, अब आप मान लो डेली चार्ट देखते हो, तो आप पूरा वेट नहीं कर सकते डेली चार्ट के ओवर होने का। तो ऐसे तो भाई 95 का स्टॉक पे आप 104 का खरीदोगे और अगर 93 पे स्टॉप लॉस लगाओगे तो हो लिया काम आपका। 10-10 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाओगे तो प्रॉफिट कब लोगे आप, ठीक है। तो अब ये देखो, ये ब्रेकआउट कितनी, कितने मिनट पे बाय करना चाहिए। जैसे अगर मैं इसको स्प्लिट कर दूं स्क्रीन को अपनी, यहाँ पे आ गए हम छोटे टाइम फ्रेम पे, ठीक है। अब ये 15 मिनट का चार्ट है इधर।
यहाँ ब्रेकआउट आ रहा है, इधर दस पंद्रह पे ब्रेकआउट आ रहा है। अब पंद्रह मिनट देख के करना चाहिए, आधा घंटा, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर, आपके एक्सपीरियंस के ऊपर, आपके ट्रायल एंड एरर पर। भाई देखो, ट्रेडिंग कोई फिक्स्ड गेम नहीं है कि किताबी, किताब में एक फिक्स रूल है, हर चीज़ का अपना एक फ़ायदा है, अपना नुकसान है। जो बंदा ओपन पे खरीद रहा है वो ओपन का रिस्क ले रहा है, ओपन का फ़ायदा ले रहा है, पूरा मूव लेगा। और जो आदमी लेट खरीद रहा है वो सेफ्टी ले रहा है, क्योंकि कभी कभार मूव जब नीचे चले जाएगा तो वो उसको लॉस भी नहीं होगा, उसको प्रॉफिट भी नहीं होगा, क्योंकि उसने एंट्री नहीं ली। पर जिसने लिया उसको लॉस भी होगा। ठीक है, जैसे ज़्यादा पानी पियो तो बार बार बाथरूम जाना पड़ता है, कम पानी पियो तो तबीयत खराब रहती है। तो हर चीज़ का अपना एक फ़ायदा और अपना एक नुकसान होता ही होता है। आप पंद्रह मिनट पे बाय करोगे तो पंद्रह मिनट के फ़ायदे हैं, पाँच मिनट में करोगे पाँच मिनट के अपने फ़ायदे हैं, आवरली पे करोगे आवरली के। ये एक्सपेरिमेंटेशन के बाद आएगा। अगर आप कहो कि मेरे को एक्सपेरिमेंटेशन नहीं करनी, मुझे किताब पे लिख के दो, तो ऐसे नहीं हो सकती ट्रेडिंग, क्योंकि आपको नहीं पता कि आपका स्टाइल क्या है। आपका स्टाइल आपको ट्रेड करने के बाद पता लगेगा। ठीक है, अब मेरी रिकमेंडेशन क्या है, मैं क्या करता हूँ, मैं जनरली पंद्रह मिनट से एक घंटा यूज़ करता हूँ। कभी कभार मैं डेली पे कर लेता हूँ, मतलब डेली मतलब ब्रेकआउट आते आते पाँच मिनट ब्रेकआउट हो रहा है तभी कर लेता हूँ, कभी पंद्रह मिनट वेट करता हूँ। डिपेंड करता है कि मूव कैसा है, चार्ट कैसा है, उस टाइम रिस्क एपेटाइट कितनी है, दिन के ट्रेड हो गए ख़त्म कि नहीं हुए। ठीक है ना। अब जो ऐसे मूव्स होते हैं ना, ये बिल्कुल ऐसे ब्रेकआउट बाय करने वाले, वो कभी कभार ऐसा होता है ब्रेकआउट देके फेड भी कर जाते हैं। तो अगर आपने वो सब नहीं देखा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे और आप उसे होल्ड करके बैठे रहोगे कि यार इसने ब्रेकआउट दिया था, अब ये फेड हो रहा है, कुछ नहीं होता मैं बैठा रहता हूँ। तो आप बैठ भी नहीं सकते क्योंकि फिर वो बिल्कुल ही ख़त्म कर देते हैं इंसान को। तो ये सब चीज़ें आपको डेवलप करनी होंगी विद टाइम। अब मैं आपको बताता हूँ उसको प्रॉफिट, इसका प्रॉफिट कैसे लेना है। प्रॉफिट लेना बहुत ज़रूरी है। अगर मैं आपको अपना एपी टेक मैंने लॉग कर रखा है दिखाने के लिए थोड़ा सा, तो एक सेकंड रुको, ये खुलने दो लॉग, और फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि प्रॉफिट कैसे लेते हैं। क्योंकि एंट्री करना बहुत आसान है, प्रॉफिट लेना सबसे मुश्किल काम है, प्रॉफिट बुक करना। और मैं आपको ज्ञान दे रहा हूँ, बट मैं भी इतना अच्छा नहीं प्रॉफिट बुक करने में, मैंने बड़े सारे प्रॉफिट मिस करे हैं। मैं बैठा रहता हूँ इस उम्मीद में और आएगा, और वो पता लगता है कि जो आया था वो भी ले गया और मेरी जेब भी ले गया। तो देखो एपीटेक में मेरी 400 क्वांटिटी बाय दी नेट टोटल। अगर मैं अभी अकाउंट खोलूंगा तो 200 भी पड़ी है, खोल ही देता हूँ अकाउंट, कोई शक करता है भाई फिर। अच्छा एक बार अकाउंट दिखा देते हैं। देखो 200 क्वांटिटी अभी भी पड़ी है, ठीक है, रनिंग एट 323। आ, तो देखो पहले 100 क्वांटिटी बुक करी है मैंने, सेल प्राइस का 340 पे, 340 का है यहाँ पर। जब एक अच्छा अप मूव आ गया तो मैंने थोड़ी सी 25% क्वांटिटी बुक कर ली। 25% बुक करने से क्या होता है, अब जब मूव हल्का सा रिट्रेस होगा, कोई भी चीज़ सीधी तो भागती नहीं, जैसे ये रिट्रेसमेंट आ रही है, इनमें मुझे कोई डर नहीं है क्योंकि मेरी सिर्फ 50% क्वांटिटी पटी है, 50% मैं बुक कर चुका। देखो लगभग दो तीन, दो तीन और कितना, लगभग चार हज़ार रुपये बुक कर चुका। और मेरा स्टॉप लॉस क्या था, इनिशियल शॉप 317, 324, कितना सेवन, सेवन फोर सा ट्वेंटी फोर, तो पच्चीस सौ रुपये का रिस्क था और लगभग चार पाँच हज़ार, चार हज़ार रुपये बुक हो चुके हैं और दस हज़ार रुपये ओपन है, ठीक है। तो मैंने लगभग लगभग अपने रिस्क का टू टाइम्स तो बुक कर ही लिया। तो अब कल को ये पूरा लोअर सर्किट लगा के भागता भी रहेगा तो मैं कॉस्ट पे निकल जाऊंगा, ठीक है। बट एक चीज़ देखो, आपको जब भी बड़े-बड़े मूव्स आ रहे हैं, जैसे मान लो स्टॉक दस बारह परसेंट एक्सटेंड हो गया, पच्चीस परसेंट बेच दो, तीस परसेंट बेच दो, चालीस परसेंट बेच दो। अब इसकी भी कोई पूछे पूछेगा कि कितनी परसेंट बेचनी चाहिए, वो आपकी पर्सनल प्रेफरेंस है कि आप कितनी देर उसको होल्ड कर सकते हो, आपका क्या व्यू है। मुझे पता, एक बात बताऊं, मुझे पता नहीं कि तीन सौ चालीस पे ऊपर जाएगा, मुझे पता है, पता मतलब दिख रहा है स्ट्रांग है, बट ये थोड़ी मैं लेके बैठा रहूंगा। बहुत बार स्टॉक फेड हो जाता है और आप उसे लेकर बैठ नहीं सकते। जो भी स्ट्रेंथ में बेचना सीख गया वो समझ लो एक अच्छा ट्रेडर बन गया। और मैं आप सब आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, क्योंकि मैं भी अभी भी मैं नहीं बेच पाता कभी बार स्ट्रेंथ में, ठीक है ना। तो मैं आपको बोल तो रहा हूँ, बट कभी बार मेरे से भी, मैं भी नहीं बेचता, क्योंकि इंसान एक इंसान के अंदर ग्रीड होती है, तो वो ग्रीड मेरे अंदर भी कहीं ना कहीं रह जाती है। उसके अगली बार देखो कब बेचा, तीन सौ पचास पे, यहाँ तीन सौ पचास पे, ठीक है। उसका देखो अगले दिन सीधा अप मूव, और अब पड़ी है क्वांटिटी। अब तो मैं अगली एंट्री देखने के लिए ढूंढ रहा हूँ। देखो flag and pole बना के फिर से एक बार टाइट हो रहा है स्टॉक। वॉल्यूम देखो कितनी हाई है, वॉल्यूम पे भी हमेशा नजर रखा करो, बाइंग के टाइम आ रही है वॉल्यूम की सेलिंग के टाइम आ रही है। देखो वॉल्यूम कैसे फ्लैट हो जाती है, ठीक है। ये सब, सब चीजें देखो, वॉल्यूम भी बर्स्ट है, उसके बाद बर्स्ट आ रहा है, वॉल्यूम पूरी खत्म हो जाती है और फिर देखो ब्लास्ट आ रही है, ठीक है। वॉल्यूम पे भी ध्यान रखना ज़रूरी है। तो ये आज की वीडियो थी, इसमें अगर किसी को कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट में लिख दो। बाकी मैं ऐसी वीडियो और बनाता रहूँगा, अगर आपको चाहिए तो, तो नीचे कमेंट।